स्वागत है आप सब का हमारे इस नया वीडियो लिक्षिर में जिसमां लोगा डिसकस करने वाले हैं यूजी सिननेट एकोनॉमिक्स और कॉमर्स का जो कमबाइन डेस्ट हुआ था उसके सॉलोशन्स के बारे में ठीक है इस टेस्ट में 50 क्वेशन्स थे आपने इससे अटेम्ट किया है और जिन्होंने भी आटेम्ट नहीं किया है यह वीडियो लिक्षिर देखके अटेम्ट कर ले इससे आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगा तो वीडियो स्टाट करने से फेले एक इंपोर्टन एनॉंसमेट आप सब के लिए विए हमारे बैचेस हैं नहीं एकनोमिक्स के लिए कॉमर्स के लिए अनेजमेंट के लिए दिसम्बर 2024 के लिए और जूम 2025 के लिए यह स्टार्ट हो चुके हैं कुछ बैचेस जो है स्टार्ट होने वाले हैं आपको तैयारी में कम से कम तो पांच महीने लगी जाते हैं तो आप अभी से जॉइन करेंगे तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी जो आफ्लाइन सें के खुबाइंट जो तीन चार इनिट जो हमारे मैच करते है के दो कम अ इंट्रनेशनल बिजनस के लिए आए लेंकिगग से लेतड है और कुछ ही धारुगास के जो हमारे मैथमेटिकल पॉस से लेए एक तरसा कम्बाइंट टेस्थ है मेरी हमारे उन्ट उनको ये कभर कता ह और इंटर्डेशनल बिजनस तो चलिए है हम लोग पहला क्वेशन देखते हैं पीपर जो हमारा हिंदी इंग्लिस दोनों में है तो होगा आप जैसा हो देख लिए तो पहला क्वेशन बोलता है कि अवस्पिति को दूर करने के लिए निम्लिकेत में कौन सी प्रसंशिल मौदेट नेती है मतलब मार्केट क्या है मार्केट में रिशेशन है मन्दी ठीक है मन्दी को आप बोलता है डिफ्लेशन और इंफ्लेशन होता था क्या होता है मुद्रा इस्पिति मतलब पैसे की वैल्यूगेट रहे है लोगों के पास पैसा जा रहा है और वो डिमांड जा रहा है उस वोजे से महाराई बढ़ रहे है यह तो डिफ्लेशन है इसमें क्या होगा लोगों के पास पैसे है नहीं उससे क्या होगा चीजों के कीमत तो गिर लेकिन क्या है इससे हमारे अर्थ ववस्था पे बहुत बूर आसर पड़ता है ठीक है हमारा जेडीपी जो है डाउन हो जाएगा तो हमारे जो Central Bank है गवर्मेंट है जीज जो ख्याल रखते हैं अब जो डिसकर्सन है यह तो हमने करी लिया है अब हम इस पर अनसर देखते हैं ठीक है ना तो क्या बोल रहा है पहला में The Central Bank by Government Security from Commercial Bank and Public तो आजकर ऐसे Question आते हैं A, B, C, D, E और एक से जाता Option है जो सही उपको चुनना है तो आप Question को ध्यान से पढ़िए और देखिए इस Question का जो Main Tracks है जो Main मुद्दा है वो क्या है Deflation है तो आपको लोगों के हाथों में पैसा पहुचाना है लोगों के हाथों में पैसा कब पहुचेगा जब बैंक के पास पैसे होगे लोन माटने के लिए तो आपको बैंकों के हाथों में पैसा पहुचाना है तो कैसे करेंगे Central Bank Bias Government Security from Commercial Bank and Public Bank भी और Public भी बोल सकता है नक में ली तो बैंक सी होते हैं हमारे इसके तो जो Government Security होते हैं G-SACS सरकारी पतिभूतियां कि अगर इस Central Bank जो हमारा RBI है उनको खरीद लेगा जिससे क्या होगा लोगों के हाथ में बैंक के हाथ में पैसे पहुच जाए तो पहला option हमाता सही है ठीक है अब देखिए तीसरा cut ग दूसरा बोलता है the Central Bank में height the bank rate इंद्रिये बैंक जो है ना bank rate को बढ़ा सकती है तो bank rate को बढ़ाएंगे तो इससे क्या फायदा होगा बैंकों को लोन और महांगा मिलेगा बैंक अगर RBI से पैसे लेंगे उन्हें ज्यादा ब्याद शुकाना पड़ेगा तो नहीं लेंगे तो यह हमारा नहीं होगा लोगों पैसा पहुचाना है बैंक के हाथ में पैसा पहुचाना है तो भी हमारा option नहीं होगा अब अगर CRR बढ़ा दे बैंकों को अपने पास पैसा ज्यादा रखना पड़ेगा तो अगर बैंक के पास पैसे नहीं होगे लोगों को देने के लिए लोन के फॉर्म बाटने के लिए यह भी नहीं होगा अब दी दा सेंट्रल बैंक में रिडिउस दे कैस रिजर्ब इशिवा घटाएंगे बैंक को अपने पास पैसे कम रखने पड़ेंगे रिजर्ब में तो उसके पास ज्यादा पैसे होगे लोन देने के लिए ठीक है ना क्या लिखने है डी वाले में केंद्री बैंक नकद न से आँगे तो लोगों में लोन के फॉर्म में बाट सकते हैं अप्शन होगा ए डी और इकॉल्स है हमारा अप्शन निम्र आप देखिए इसमें आप अप्शन निम्र जो फूर है हमारा ठीक है इस तरह से आपको एक एनालेसिस करके अच्छे से पढ़के अधरवाइस एक् आपके हाथ से नमर निकल जाएगे ठीक है वात हैं क्वेशन नमर टू में दा मेन फीचर आप टीविड ट्रेजरी विड्स ठीक है राजपोस पत्र इसके मुझे विस्जिस ताहे गया है हमने देखा था टीविड कितने तरह के होते हैं ठीक है उसमें हमने इक इंपॉर्ट अगर सरकार की संपती लोग खरीटते हैं तो उन्हें जब रिटर्न करें तो इस बात का एस्टुरेंस हो कि उनके पैसे जो है मिल जाएगे अब देखी इसके बारे में लोग तो पढ़ चुके हैं इसमें देखते क्या हो रहा है क्या बूला जा रहा है पहला आप्शन आप अगर बट्टे बजारी किया जाता है और परिपकवता पर उनका सम्मूले पर पुरह भुकतान किया जाता है यह सही है इसका मतलब क्या निकलता है इसे टी भी लगा 100 रुपेगा होगा मान लेजे इक्जांपल के लिए 100 रुपेगा है तो आपको यह 96 रुपे में मिलेगा ठीक है और जब इसकी maturity की rate पूरी हो जाएगे तो जब आप इसे ले के जाएगे तो सर्कार आपको जो उसमें लिखा होगा 100 रुपे लेकिन आपको मिलेगा बट्टे पे 96 रुपे समय पूरा होने के बाद जब इसे आप जमा करेंगे तो आपको 100 रुपे मिल जाएगे मतलब बहला बहला सही है अच्छा क्या यह highly liquid है बतलब इसकी तरलता जो है कम होती है क्यक्कि एक साल से कम समय के लिए अलपावधि के लिए होती है यह गरत है इक से तरलता बहुत ही जादा होती है ठीक हैं ना कोई भी से ले सकता है आपको फैसा आपको लोटा ही देगे और अगर गवर्मेंट ही पैसा नहीं लोटा पाएगी संद्रार तो फिर तो उसके ले है कीसरा जो है there is no default risk विल्कुल सही चुक संबंधी जोखिम नहीं होता तर्रार पैसा ले रहे है तो पक्रह लोटा ही देगी they have an assured yield यह भी सही है तो ने शित प्रतिफल they have a high transaction cost उच्च संविवार लागत यह गलत है इसकी लागत कम होती है जादा नहीं होती है ठीक है तो हमारा option कौन कौन सो होगे है A C और D अब आप option देखी A C D कौन सा है A C D हमारा option number 2 है ठीक है तो D bills हमारे लिए बहुत important है ठीक है धयान रखिएगा आप Treasury bills अलग से पढ़ना है ठीक है अब आते हैं question number 3 इसे बुला जा रहा है कि अवरोही क्रम में वेवस्तित करिए देखिए एक बार question जो आया था उसमें particular date लिख दिया था सम दिसंबर 2021 या 22 करके ऐसे ठीक है तूसरा में जो rate था कि यह rate जो है घड़ता बढ़ता रहता है लेकिन अगर घटे भी बढ़े भी ना तो इसमें एक trend आपको देखने को मिल जाएगा उसी को arrange करना और होई मतलब बढ़ा से छोटी की तरब बढ़ा से चोटा और होही होता था छोटे से बढ़ से पर इसमें आपको क्या लग रहा है जो रेपो रेपो रेट में बैंक धर में और reverse रेपो किसका होगा ब्याज का? आप खुद देख सकते हैं. जो repo rate है? यह कौन सा rate है? यह जो ओर रेट है, जिसे जो चलिए होते हैं वो आज़िक बैंक होते हैं, वो RBI से लोन लेते हैं. जिस दर पर ब्याज दर पर कमर्सियल बैंक को लोन देती है उसे हम लोग रेपो रेट हो यह अभी करेंटली जो है करीब-करीब 6.5% है अब देखिए यह बैंकिंग का पॉर्षन है यह न बहुत डाइनेमिक है हो सकता है मैंने कल देखाना 6.5 तो यह बदल लिया हूँ अब आप खुद बताइए बैंक दर क्या होता है बैंक दर जो है इसमें लंबे समय के लिए पैसा जो आर्बे देती है लंबे समय मतलब एक साल से कमी उतना नमब नहीं कि एक साल से जादा हो गए और दूसरा इसमें कोलेटरल जवा नहीं करना है तो जाहिर से बात है इसमें ब्यास दर जादा ही हो गए अच्छा और तो रिवर्स रिपूर्ट क्या है आर बी आई जब वानेजिक बैंकियों से पैसा ले कमर्सियल बैंक से जब पैसा ले तो जो रेट पे वो पैसा लेगी कमर्सियल बैंक से जब पैसा लेती है तो जिस रेट पे पैसा लेती है उससे बोरते है रिवर्स रिपूर्ट क्या है ठीक है? अब अब खुद ही अनाजा लगा सकते है इसमें सबसे ज़्यादा कौन होगा? सबसे ज्यादा होगा bank दर क्योंकि यह लंबे समय के लिए है और सांथ में collateral कुछ नहीं रखना है कुछ गिर्भी नहीं रखना है इसमें risk ज्यादा है तो यह सबसे ज्यादा होगा और करीब करीब अभी 6.75% उसके बाद क्या होगा अगर RBI बैंकों से पैसा ले रही है तो जाहिसी बात है वो जादा व्याज नहीं देगी यह सबसे कम हो जाएगा और यह बीज की वैली हो जाएगी हमारा option क्या हो जाएगा पहले हो जाएगा B फिर हो जाएगा A फिर हो जाएगा C हमारा option number 2 जोगे correct है ठीक है इस तरह से आपको solve करना है थोड़ा सा logic लगा कर फिर आपको यह भी मन में ठोड आउट नहीं होना जाहिए कि RBI commercial bank से पैसा क्यों लेगी RBI तो सबसे बड़ा bank है Central bank इंडिया कर तो यह क्या करती है हो inflation को deflation को control करने के लिए मतलब उसकी जो monetary policy है उसके अंतरगत वो नमरसे बैंक से पैसा ले सकती है ठीक है ना? market में ज्यादा पैसा है तो क्या करेगी? market में ज्यादा पैसे होने से क्या होगा? महंगा ही बढ़ेगी, inflation बढ़ेगा तो क्या करेगा? वो reverse repo rate को बढ़ा देगा अब bank आपको loan देने के बज़ा है ना? आपको loan देने में risk है उसको तो क्या करेगी वो? करदिया ही को है पैसा देदेगी ठीक है? इस तरह से आपको logic जो है strong होना जीए तो हमारा option number तो जो है correct option अब चलिए थोड़ा जल्ली जल्ली करेंगे क्योंकि discussion थो हमने करी लिया था question number 4 अब देखे, which of the following is not an assumption or conclusion of the inflation targeting approach निमलिखित में कौन सा inflation targeting approach का पूर वनुमान इन discuss नहीं है तो ये बाकी आप check करिएगा ये इसका option जो है ना? ये 3 हो जाएगा इसमें क्या कर सकता है इससे तो जाएगा पैसा लोगों के खाते चला जाएगा इसेंटर बैंक सेल्स दे गवर्मेंट सेकुरिटी हाँ ये सही है ये दरिये बैंक, वानीजिक बैंकों से सरकारी प्रतिवुतिया बेशते हैं अगर बैंक जो है ना गवर्मेंट सेकुरिटी को खर देंगे तो पैसा देंगे अरभी आई को तो बैंक के पास पैसा कम होगा, कम होगा तो लोन जो रिंड देते हैं, वो भी कम दे पाएंगे, ठीक है, तो B वला सही है हमारा, दूसरा, the bank rate may be raised, बिल्कुल सही, bank rate ये बढ़ा देंगे हो, ठीक है, जिससे की bank जो है, RBA से ज़्यादा पैसा न ले पाए, raising the cash, the bank may reduce, अब ये सही है, तो ये तो गलत, ठीक है न, तो क्या मोलता है, evil option, raising the cash reserve ratio, बिल्कुल सही, नगत reserve अनकवात को बढ़ा देना, अरशित अनकवात को बढ़ा देना, जिस तरह से, उसे क्या होगा, bank को अपने पास ज़्यादा पैसे रखने पढ़ेंगे, रिजर्व, ज़्यादा पैसे जब रिजर्व ने पढ़ाएंगे, उसको loan देने का जो उसका power है, वो automatically कम हो जाएगा, तो लोगों को कम, जो loan जो है, वो sanction करता है, तो इस तरह से, इसमें कौन सा options हैंगे, B, C और E, तो हमारा option B, C और E, जो है, ये हमारा सही option है, ठीक है, अब 6 में आते आता हो, तो आप उसको असानी से match करवा सकते हैं, तो देखिए, reverse report rate क्या होता है, reverse report होता है, RBI borrows money for commercial bank, 1-3 ये sealed, 1-3, अब देखिए, दो option कट गए, ठीक है, B, bank rate क्या है हमारा, तो bank rate हो जाएगा हमारा, RBI provide loan to commercial long term, ये का ना, तो ये long term के लिए जो loan दे रहा है, ये हमारा क्या है, हमारा bank rate, B कर 2, अपको answer मिलगे, option 2, अधिकतर question ऐसा ही रहेंगे, वो सकता है, मान लिजी, आपको C, और D ना पता हो, लेकिन A और B के बारे में आपको पता था, फिर भी आपको answer जो ही unique मिलगे, कभी-कभी तो ऐसा होता है, कि A की, आपको answer uniquely बता हो, तो आप आराम सब्सक्राइब, तो हमारा ये 6 का जोन है, option number 2 will be correct, now, question number 7 क्या मोलता है, कि monetary policy instrument are, मौधरिक निती के जो ऑजार है, क्या-क्या है, क्या-क्या है, हम लोग नहीं पढ़ाता है, एक है open market operation, जिसमें buying and selling of security, government, security, treasury bills, होगा होता है, फिर है bank reserve requirement, फिर है interest policy rate, ये तीन जो है न, पुला बजार, तारक लाग, bank, अरक्षी तवस्त, bank, वेर्धर निती, राजपोसिये, ये जो है न, public expenditure, ये हमारा fiscal policy का पार्ट है, monetary policy का पार्ट नहीं, राजपोसिये निती, तो C, D, और E, option number, आगे आते हैं, question number 8, bank rate के बारे में क्या सही है, तो अगे हम लोग उसको discuss नहीं करेंगे, ये, अभी हमने discuss किया है, इसके बारे में, option number 4 will be correct, question number 9 में आते हैं, 9 में क्या वोग रहा है, ये, निमलिकित में किसके कारण, वाने जीक, bank किस reason, अभी ये भी related है, region चमता कम करनी है, वाने जीक, बैंकों की रिंद देने के region चमता कम करनी है, कैसे करेंगे, पहला, time and demand deposit नहीं, इससे तो लेना देना है, आपका हो जाएगा deposit with central bank, ठेक है, अगर आप central bank, इनका पैसा ले ले, ये जो bank है central bank, लेने का मतलब ऐसा नहीं को चीन ले, आप जो bank है central bank पैसा जमा करवा दे, वो कब होगा, जब वो ज्यादा ब्याज देगी, reverse दूसरा इसमें हो सकता है, cash in head, ठीक है न, ये भी जो है, लोगों के हाथों में ज्यादा पैसा है, तो क्या है, हाथों में ज्यादा पैसा है, bank में लोग जमान ही करवाने हैं, तो जाहिर सी बात है, bank के रिन देने के power जो है, उखट जाएगे, तो मारा option क्या होगा, C and D, ठ ठीक है, C and D will be correct, नवगों का तीसरा option, question number 10 में आते हैं, 10 में हमारा क्या है, which of the following measure would result in increase in money supply in the economy, ये करीब अभी तो question मिलता चुलता है, money supply मार्केट के बढ़ाना है, तो क्या क्या करेंगे, ये हमारा सही, खिंद्री बैंक को रा करीद, दूसरा हमारा 3 option सही है, सरकार द्वा A, C, और ज्यादा से ज्यादा notes है अपना, minting of money, ये तीन चीज़े हैं हमारा, A, C और E, तो हमारा option क्या है, ठीक है, now question number 11 में आते हैं, अभी ये देखिए, अभी जो हमने थोड़ी दर पले question किया था, given below are two statements, assertion A and reason R, नीचे दो कथन दिये गया है, ये कथन है और उसका कार पहला बोलता है, bank rate is always greater than reported, bank दर हमेशा रेको दर से अधिक होता है, बिल्कुल सही, क्यों होता है, उसका reason हम लोग जानते है, bank दर में collateral नहीं रिखना पड़ा, और वो लंबे समय के लिए होता है, तो आप देखिए क्या लिखावा है, reason में, collateral is not required when money is borrowed on bank rate, so more risk is involved, बिल्कु जो है, उसके आउसकता नहीं होते है, इसलिए अधिक जोखम सामिर होता है, बोथ A and B are correct, and R is correct explanation of A, A और R दोनों ही सही है, और R जो है, A की सही रियाखिया है, बार option number, ठीक है, अब आते है 12 में, 12 में क्या बोला जा रहा है, विजट अप्रोप्रेट मोड अप इंटरी निर्याद करेंगे, प्रणिति गंबर्ण बनाएंगे, या joint venture बनाएंगे, तो आप सबसे आसान होता है, इसमें, export करना, अगर आप नए नए बिजनसमेन हैं, जो इंटरनेशनल बिजनस करना चाहते हैं, तो आप export से start करिए, इसमें सबसे कम जोखिम है, ठीक है, यह नहीं और साथ यह भी है, कम अनुखर वाले, ठीक है, और सबसे उपयुक तरीका, तो हमारा हो जाएगा निर्याद, तेरे में आते हैं, तेरे जो हमारा व्यावसाइक वातावरन का है, बिजनस इन्वारेमेंट का ग्वेशन है, इसमें हमारा क्या हो जाएगा, which of the following is described as a person's right to live in healthy environment regardless of the race, nationality, income, gender और age, निमलिखित में से किसे जाती, राष्ट्रियता, लेंग या आयू से हट कर, स्वास्थ वातावरन रहने का अधिकार बताएगा, तो यह हमारा इन्वारेमेंटल इक्वालिटी, पर्यावरनी ये समाह, ठीक है, यह किसका प्वेशन है हमारा, बिजनस इ देखा था, अभी question number 40 आते हैं, यह mathematical question है, और ध्यान दखेगा, economics के लिए तो बहुत ही जादा mathematical हो जाता है, commerce वाले के लिए पूरा एक unit, जह है mathematical है, और साथ में अलग भी है, जिसे, अब game theory पढ़ेंगे, इधर पढ़ेंगे, लिकिन एक unit commerce वाले में purely mathematical है, जबकि economics वाले मे तो बिना math के गुजारा ही नहीं है, और हो higher level की mathematics है, उसमें integration, differentiation वगरा सब, ठीक है, now, अब आते हैं, यह probability के question है, तो दो dice को एक साथ देखा गया है, यह number बराबर का उतो सकते हैं, हम लोगी जानते है, formula हमारा यह है, e equal to any upon ns, तो एक दो die को फिकेंगे, तो sample space में कितने element आ जाएंगे, 6, दोनों बराबर का आपको है, जब 1-1 हो, 2-2 हो, 3-3 हो, 4-4 हो, 5-5 हो, और 6-6 हो, मतलब उपार आ गए 6, तो 1 upon 6 हो हमारा ही आ गया, 14 के तीसरा, ठीक है, 15 वाले में आते हैं, 15 वाले में क्या बोला गया, एक बै प्रैक से या अद्रिक्षिक रूप से, बिना देखे हुए, एक दिस्क निकाले जाती है, इसकी प्रैक तक या यह नीला हो, ठीक है, अब देखे, नीला आपका फोकस है, नीला कितना है, तीन, तीन में से एक निकालने का जो यह है, 3C1, यह तरीके है, ठीक है, और टोटल क इसकी वैलू हो जाएगी, यह और इसकी वैलू हो जाएगी, 9C1, ठीक है, अब इससे आप सॉल्व कर ले, हमने क्लास में क्या था, 3C1 की वैलू कितनी आजाएगी, 3C1 की वैलू आजाएगी, अगर आप लिखते हैं, 3C1, फार्मुला क्या होता है, यह क्या है, संच है, ठी और फिर ये और में तो इसमें क्या था इन का फैक्टोरियल और यहां पे जो है हमारा इन माइनस आर का फैक्टोरियल ठीक है और यहां से यह पड़िया है उपर आया तीन और नीचे आगे क्या आपका 9C1 की वैलू आजाएगे 9 आजाएगा वान अपान 3 हमारा अंसर क्या आजाएगा वान अपान 3 क्लियर अब आते है 16, अब यह सब हमने बहुत अच्छे से practice कर रखा है, तो यह आप क्या करेंगे आरेवट वाले, इसमें क्या है न, आपको क्या करना है, क्योंकि इसमें कुछ letters है repeat हो रहे है, हमने कैसे कहा था, इसे solve करने के लिए, इसे कहा था, आप ऐसे solve करेंगा, पहले आप गि अब कोई जो है न, letter repeat हुआ है, क्या, yes, a repeat हुआ है, a, 2, 3, 4, ठीक है, उस बात क्या है हमारा, t भी repeat हुआ है, यह दो बार है, और कोई repeat हुआ है, नहीं, और को repeat है, अब इसे solve करेंगे, तो जब solve करेंगे, तो आपका अंसर जोड़े लिए, ठीक है, अगर ऐसा कुछ रहता जिसमें repetition नहीं होता, तो आपके रहें बहुत असान था, ठीक है, जैसे pencil वगरा हमने class में किया था, इसमें कोई जो letter है, कोई भी अक्षर है, repeat नहीं हो रहे है, जबकि इसमें क्या है, a जो है, 4 बार repeat हो गया, और t जो है, दो बार, ठीक है, ना उससत्र, ली पेर जो है, ज ठीक है, तो any upon any को कैसे solve करेंगे, आपके favor में क्या क्या है, टूटल कितने है, ठीक है, तो आप इसको solve करेंगे ना, तो साल में 52 तो आपको मिल जाए, लेकिन क्योंकि leap है, तो साल में कितने दिन होते हैं, लीप में 36, इसे 7 से divide करिएगा, इस 7 को इतना है, तिस, एक बचा, साथ दोना 14, दो दिन बचते हैं, अब ये दो दिन क्या क्या हो सकते हैं, आप देखिए, हो सकता है, ये संडे हो, और अगला दिन मंडे हो, मंडे हो, फ्यूस्डे हो, फ्यूस्डे हो, वेड्नस्डे हो, वेड्नस्डे हो, थर्स्डे हो, थर्स्डे हो, फ्राइडे हो, फ्राइडे हो, सैटर्डे हो, सैटर्डे हो, और संडे हो, यही आपको मिलने जा रहे हैं, दो दिन के कॉम्बिनेशन, टूटल कितने है एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, तो sample space में कितने element आ जाएंगे, साथ, ठीक है, sample space में जो है, साथ element आ जाएंगे, और उपर जो है, इसमें हमारे काम के कितने है, हमारे काम के सिर्फ दो है, क्योंकि बोला जा रहा है, आपको Friday जाएए, तो Friday कितने है, तो Friday देखिए, आपका एक यहाँ वाले में है Friday, Friday, Saturday, ठीक है, यहाँ पे है, Friday, Saturday, और एक यहाँ पे है, Thursday, Friday, उपर आ जाएगा 2, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, 2 upon 7, ठीक है, ना, question number, 13, 18, sorry, अब इसमें देखिए, वो लीब था, और ही क्या है साधारन वर्स, तो साधारन वर्स में क्या हो, 365 दिन होते हैं, आप ध्यान रखिएगा, यह question भड़ा साट्वेस्ट किया हुआ है, तो 365 दिन में, आप साथ से भाग करेंगे, तो 7 बचे 35, और 1 बचेगा 15, तो 7 बचेगा ठीक है न, यह total कितने हो गया है, 7, उपर में कितना, आपके काम काई की है उसमें, यह answer हो जाएगा हमारा, 1 बचेगा, ठीक है न, दोनों question में difference है, एक यह leave है, leave के वज़े से एक दिन साल में जादा होगा, 365 दिन, इसलिए जो आपको extra दिन बचेएंगे, जो किसी हफते में नहीं आते हों, तो दो दिन है, जबकि इस बाले में सिर्फ एक दिन है, अब आगे आते हैं, question number 19, यह क्या बोल रहा है, frequency distribution consists of three components with total frequency 50, 60, 90, having means of this one, combined mean का formula क्या था, अब देखेंगे, अगर mean को आप दिखाते हैं, यह से, तो n1, a1, plus n2, a2, plus n3, a3, upon n1, plus n2, plus n3, जब इसे solve पिरेंगे, तो हमारा जो answer है, 16.5 है, आप इसे solve पिर देख लिएगे, ठीक है, कोई doubt हो, तो जरूर आप comment करें, मैं, process कर दो जवाब देखेंगे, now question number 20, आपको क्या निकालना है, माधिका, माधिका क्या होता है, बीच के value, तो देखें, पहले आप गिनिए, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ है, odd, विसम संख्या, तो आप इसे arrange करेंगे, अलफावेटिकल आटर, आरो ही करमब, ठीक है, और बीच की value निकाली, arrange करेंगे, तो क्या जाएगा, पहले आजएगा 5, ठीक है, फिरा जाएगा हमारे 11, फिरा जाएगा 12, फिरा जाएगा 22, फिरा जाएगा 41, फिरा जाएगा 45, फिरा जाएगा कितने 9, फिरा जाएगा 20, फिरा जाएगा, फिरा जाएगा 20, हमें इसका option नहीं दिया है, फिरा जाएगा 32, क्लिया जाएगा 22, उसी तरह जब 20, करेंगे, question number 21 को तो देखे वहां तो यह odd था ना यहां यह even है तो even का formula आपने बताया था लंबर टाइम लग जाएगा उससरह 22 वाले का जो है अब यह क्या दिया हुआ है एक लासिफाइड है वर्गी कृत है तो हमारा formula है आपको मधिक ही निकालना formula क्या था m equal to l plus n upon 2 यहां देजेगा यहां से है minus f upon small f into i यह हमारा median है यह हमारा length है इसका lower limit of the median class जो median class है उसका lower limit lower limit of the median class ठीक है n by 2 क्या होगी है हमारी n by 2 होगी है हमारा जो total frequency upon 2 f जो हमारा होगया cumulative frequency रंचाय आवर्ती of the class just before the median class और f क्या है हमारा frequency of the median class ठीक है और i क्या होगी हमारा i होगी हमारा length of the median class तो हमने यह formula detail में किया आपको भी पता होगा आप इससे solve करेएगा जब इससे solve करेंगे तो करीब करीब अंसर इसका 48.58 आता जाए ठीक है 48.58 अगर नहीं आता हो तो हम बता है सब्सक्राइब करेंगे median है बीच वाला value माधिका जो है बीच वाला जब mood बोलते हैं वो इस तक क्या भावलग यह होता है most occurring मतलब जो कितनी बार आया है जो जितनी बार जादा आया है वही हमारा हो जाएगा यह मतलब इसमें आप आवरिती को गिनते हैं ठीक है आप धियान देखिएगा जिसकी आवरिती सबसे जादा हो तो इसका भी formula मिलता जुनता formula है उन्हें class में किया था इसे detail में कैसे formula था मैं 2F0 2F0 ठीक है माइनस F-1 इसका हर एक का अपना अपना मीनिंग है हम देख सकते हैं मारे वीडियो लेक्ष्यर में ठीक है इसका जो अंसर आया comment करिएगा क्या आता है ठीक है उसे तरह question no.24 इसका भूर इस टक निकालना है यह बहुत आसान इसको निकालती बताएगे क्या अंसर आता है now 25 बताएगे हमने थोड़ा इससे जल्दी करना है इसलिए हम इससे थोड़ा जल्दी करेंगे which of the following economy is called free market economy किसे बहुत है capitalist कुण जीवाद which of the following economy is called command economy किसको बोला जाता है socialist को इसे चाइना हो गया नॉर्थ कोरिया हो गया ठीक है रश्या हो गया फिसकल पॉलिशी राजपोसी निती यह कौन बनाता है आर भी याद्रिया मौदरिक निती बनाती है गवर्मेंट अ इंडिया वर्ड वर्ड कैसे कोई लेना देना नहीं है ठीक है question number 28 instrument of fiscal policy क्या है fiscal policy tax and government expenditure ठीक है ना tax हमारे पर जुकर लगता है और सरकार जुकर्स करती है school बनाने में इस्कूल बनाने में अस्पताल बनाने में ठीक है पब्लिक के लिए यंता के लिए यह नहीं होगा question number 29 आते हैं यह क्या बोला हुआ है अब यह सही है monetary policy RBI के काम तो कौन कौन सा हो जाएगा यह तो गलत हो गया CRR repo rate सही है reverse repo rate SLR bank rate ABC मतलब 2 और 3 दोनों ही सही है तो हमारा option कौन सा हो जाएगा option number 4 ठीक है नहीं डिस विल बी करेक्ट अब यह 31 हमारा true false बताना है supplier and finances यह हमारे बाहिवाता और अदमी नहीं है इसलिए हमारा सही है 31 31 में आते हैं क्या है company image मतलब आपके जो company है उसके च्छवी human resource मानुसंसागन और जो बहुत एक संपतिया है वह internal environment यह भी सही है यह आपके company के अंदर की चीज़े इंटर्नल ठीक है आंतरीक और यह क्या है buy now question number 32 in contractionary याने संकुचनवादी fiscal policy government spends more on month नहीं यह more नहीं होता है वो तो कम करती है tax बढ़ा देगी अपने खर्चे कम कर देगी इसका मतलब मार्केट में ज्यादा पैसा है लोगों के आप से पैसा कम करना है अदर्वाइज वो मांगा ही बहुत बढ़ा देगी ठीक है ना decrease है इसको increase होता तब यह होता है यह हमारा false होता है ठीक है 34 में आते है लिक्विडिटी ट्रैप रलता जाग यह क्या है हमारा किस से रेटेड है छती पूर्ट की राजपूर्शी नहीं थी यह बिल्कुल सही है क्यों सही है हमने बात की थी class में government आपको लोन देना चाहती है लेकिन company जो है loan नहीं लेंगे क्यों किको उनके पास पहले का product बचा हुआ है जो भी कहीं नहीं है क्यों लेके क्या करेंगे वो सो थे market कुछ अब हो तब ले यह हमारा तरलता जाग गबर्मेंट loan देने के लिए तयार है लेकिन जो enterprise वगरा है जो companies वगरा है उध्योग है व मतलब क्या है विस्तारवाँदी के मतलब है लोगों के हाथ में पैसा कम है पैसा कम से क्या होगा घटने लगिगा मतलब connection में मन दी आलक लाक łatal तो अज विल्कुल सही है, हमारा हो गया true now 36, अब यह ध्यान दिजिएगा यह बड़ा typical question है, तो इसमें price से कोई लेना देना नहीं, ध्यान रखी रहा जाता है ठीक है, demand for a normal product में shift outward if आप चाहें तो यह, क्योंकि यह important question है, अधिक्तर इस्टों इसमें confused रहते हैं अभी जो i button पे जो हमारा एक वीडियो है, इसे आप देख लें, आपका यह doubt बिल्कुल clear हो जाए, ठीक है न, question number, answer number 2 हो जाएगा ठीक है, 37, इभी आप देख लेंगे, 37 में क्या होगा, जब सिमानत उपयोगिता धनात्मक होती है, तो कुल उपयोगिता बढ़ती है, यह गलत है, बाकि सब सही है, ठीक है, तो यह हमारा सहीन शरुआ है, क्योंकि पूछा गया है, सत्य नहीं है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह सब हमने डीटेल में किया है तो इसमें आपको दिक्रत नहीं होने चाहिए 39 में यह क्या है एन इंक्रीज इन प्राइस, आपको मांग में संकुचन देखने को मिलेगा प्री जो आई बटन पर वीडियो है उसमें भी एक्वेश्चन आप कंसर मिल लेगा आपको जबाब इसी आई बटन वाले वीडियो मिल जागे यह तीनों क्वेश्चन नमबर 40, 39 ठीक है? क्वेश्चन नमबर 36 वो आपको इस वारे वीडियो में आराम से मिल जाएगा आप देखिएगा एक और वीडियो भी है मांग की लूज के बारे में मांग से संबनित के बारे में तो उसमें सारे चीज़े आपको जवाब मिल जाएगा क्वेश्चन नमबर 41 आते हैं कि टैरिश के बारे में ड्यूटी लेविड उन्द वैल्यू अप टैक्स इंपोर्टेट है तो हमने देखा था बैरियर्स होते हैं नन टैरी बैरियर्स होते हैं उता होते हैं तो यह क्या है इसका अंसर गया हो जाएगा हमारा यह था मुल्य सुल्चर एड वेलो रहा है नौ चौबिस में 42 में आते हैं कॉंपरेटिव तरी किसका लिवाब दिया हुआ है डेविट रिकार्ड होका यह कई बार कुश्य में आ वहाद रहे हैं बहुत असान कुश्चन असान asks सही है यह मूलते हैं जो आपके पास ज्यादा है उसका एकस्पोर्ट करो जो कम है उसका इंपोर्ट करो करम कि अभेक्षाव देश का लब इसलिए बाहर की कंपनी जो है अपने प्लांट यहां लगाती है जबकि टेक्नोलोजी प्लांट जैसे सपोज इंटल की कंपनी जो चिप बनाती है वह सब लगाना उसमें बहुत ज्यादा लगता है तो इंडिया के पास स्रम ज्यादा है तो स्रम घ्हन वस्तूर का नियाद करेगा और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फॉट्टिफाइब में क्या आज आएगा अब देखिए इसे सहां आपने कह रहा था पहले कभी कभी एक क्वेश्चन का भी आपको पता हो तो आप आसानी से अंसर कर सकते हैं हमें फ्री ट्रेड एरिया के बारे में पता है तो क्या होता है फ्री ट्रेड इडिया अब अब आप देखिए यहां आपका लग कितना अच्छा है और यह ओरिजिनल कोईश्चन है हमारे डेट में आया हुआ है एक ही आप्शन है तो आप्शन नंबर त्री इससे आप मिला सकते हैं बी का पूर हो जाएगा सी का वन हो ज तो आप्शन नंबर टू जो है हमारा इक खरेक्ट आप्शन 46 का बोलिए 46 में क्या आएगा 46 में आ जाएगा यह देखिए नॉट ए पार्ट ऑफ वर्ल्ड बैंक क्रूप वर्ल्ड बैंक में यह बी आई एस कहता रही है यह तो हमारा बेजर लॉक्स है यह हमारा किस्ते है हो जाएगा नहीं है तिसलिए क्वेश्चन में पूछा रही है नॉट है पार्ट जिक है अब आते हैं 47 पे 47 क्या बोलता है हमारा 47 में यह हमारा को हो जाएगा ए बी और डी ठीक है 48 देखिए 48 में क्या है हमारा यह कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट अब इसे अरेंज करना है तो अगर आप किसी दुकान से समान लेते हैं हमने एक प्रेस खरीड़ा उसमें कुछ गड़बड़ी थी तो हम लोग दुकान के पास लेगे और बोलते हैं इसे वापस कर देखिए उस सीधे वापस नहीं करता अगर कोई मैनिफैक्टरिंग डिफेक्ट है तब वह वापस कर देखिए लेकिन पहले क्या करेगा थोड़ा मुड़ा है तो रिबूबल अब डिफेक्ट हो कर देगा तो हमारा ऑप्शन नमबर यह कट गया ठीक है तो पहले आ जाएगा ए उसके बाए तो क्या करता है अगर उससे भी ब्रेटनवूट कॉन्फरेंस जिसको बोते हैं इसमें आएवे फॉर आइबी आडी अप्शन लेकिन आईडीए जो है डेवलप्मेंट वाला यह बात में आया है पहले ही आया है यह हमारा अंसर नहीं होगा ज्यान दीजिए यह क्या है इंटरनेशनल आइबी आडी क्या है इंटरनेशनल बैंक पो रीकंस्ट्रक्शन डेवलप्मेंट अंतराश्ति पुन इन्वान विकास लाइब करीम 1945 में बना था ठीक है तो क्या जरूत था है वल्ड वार टू के बाद अधिकतर जो है बहुत देशों का बहुत नुक्सान हुआ था रीकंस्ट्रक्शन के लिए पुल बनाने के लिए वगरह वगरह बहुत सारी चीज़ों बनाने के लिए उसके जरूत थी तो IVRD यहाँ है यह भी है ठीक है वोल्ड बैंक के अंदर पांच बैंक आते हैं लेकिन हमारा आप्शन यहाँ पर आप्शन नम्र शुक्ते होगा तो आप यह मैच करा वेजे मै कितना आप्शन सही है और कुछ डाउट हो अगर बहार के लोग तो जरूर कमेंट करें मैं कोसिस करूँगा इसा साल्ब करने की ठीक है ठीक्स पर वाचिंग देर शुडियो थेंक यू